व्हीटस्टोन ब्रिज पर बेस हमारा जो अगला टॉपिक है that is metre bridge. Metre bridge आपके लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आपके सीबीएसई के बोर्ड एग्ज़ाम में तो आता ही है, साथ ही साथ प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में भी आएगा। और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में भी इसके एक नहीं, दो नहीं, तीन एक्सपेरिमेंट आपके सिलेबस में हैं। It means आपको ये एक्सपेरिमेंट आने की प्रोबेबिलिटी 80% रहती है। सो, आपको इस टॉपिक को बहुत अच्छे से करना है, इसके वाइवा क्वेश्चन भी तैयार करने हैं, तो इसलिए इसके टॉपिक को समझना बहुत आसान ज़रूरी है। सो METRE BRIDGE, तो क्वेश्चन नंबर वन आता है what is metre bridge. So metre bridge is a device which is use to measure unknown resistance. अब ये कैसे काम करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है? तो working principle of metre bridge is Wheatstone bridge. मतलब हम अभी अभी व्हीटस्टोन ब्रिज पढ़ के आए हैं, वो तो उसका एप्लीकेशन क्या है METRE BRIDGE, या METRE BRIDGE का प्रिंसिपल क्या है व्हीटस्टोन ब्रिज। और व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है, वही कि अगर किसी चार रेजिस्टेंस को किसी क्वाड्रिलेटरल की चार साइड्स के आ, से रिप्रेजेंट करते हैं और उनके एक डायगोनल में सेल और एक डायगोनल में गैल्वेनोमीटर लगाते हैं, और अगर इस तरीके से अरेंजमेंट कर पाते हैं कि उस गैल्वेनोमीटर से कोई करंट फ्लो ना हो, बैलेंस कंडीशन बने, then the ratio of any two adjacent side is equal to ratio of another adjacent side. Structure, structure देखते हैं तो आपने अपने फिजिक्स लैब में METRE BRIDGE देखा हुआ है। आपको बता दें METRE BRIDGE एक लकड़ी का गुटका होता है, एक लकड़ी का टुकड़ा होता है जो लगभग वन मीटर का होता है। ये आप केवल ये देखिए, ये जो ब्लैक लाइंस दिख रही है, एक बेस देखिए, केवल एक ब्लैक बेस दिख रहा है, ये आपका एक METRE BRIDGE का बेस होता है। इस पर आपकी ये एलॉय से बनी हुई तीन स्ट्रिप होती हैं। एक ये देखिए, ये वाली स्ट्रिप एल शेप में, एक ये वाली स्ट्रिप एल शेप में और एक ये आई शेप में। मैं जितना जितना दिखाऊं उतना उतना देखिएगा, ठीक है। तो पहले देखा एक बेस है लकड़ी के टुकड़े का, उसके बाद आपके पास ये तीन स्ट्रिप हैं, दो एल शेप की और एक आई शेप की। इसके बाद इसमें एक जो वायर लगा हुआ है, ए से सी तक एक वायर लगा हुआ है कंटिन्यू। इसका क्रॉस सेक्शन सभी जगह एक सा है और ये मैग्नीन या कॉन्स्टेंटिन का बना हुआ है। इसके साथ ही पैरेलल में क्या लगा हुआ है, एक मीटर स्केल लगा हुआ है जिसमें जीरो सेंटीमीटर से लेकर हंड्रेड सेंटीमीटर तक डिजिट लिखे हुए हैं। ये नॉर्मल स्केल है, ठीक है, इसलिए इसका नाम METRE BRIDGE है इस स्केल के कारण। अब आप देख रहे हैं फिर से आपने क्या देखा, एक बेस था, तीन स्ट्रिप थी और एक वायर और एक स्केल। ये हमारा होता है METRE BRIDGE। अब एपरेटस, अब इसको हम बनाते कैसे हैं, इसको हम एपरेटस लगाते कैसे वो देखें। ये तो आपको बना बनाया मिलेगा इतना। अब आपको क्या करना है, आप इनके जॉइंट्स देखिए, आपको एक जॉइंट दिख रहा है M N D X Y C A, ये आपके स्क्रू पॉइंट्स हैं, यहाँ आपके स्क्रू के लिए ऑप्शंस हैं। अब आपको क्या करना है, एम एन पर एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगाना है जो कि नोन वैल्यू का है। रेजिस्टेंस बॉक्स क्या होता है बेटा, एक बॉक्स होता है जिसमें कोई स्विच होते हैं, की होती हैं, उनको निकालने पर जितना जो की निकालते हैं, जो रेजिस्टेंस लिखा होता है वो रेजिस्टेंस अप्लाई हो जाता है। ठीक है, आई होप आपने रेजिस्टेंस बॉक्स देखा होगा। यहाँ वो वायर लगाएँगे जिसका हमें रेजिस्टेंस निकालना है। सबसे ज़्यादा गलती होने वाली प्रैक्टिकल के दौरान जो सबसे ज़्यादा गलती करते हैं बच्चे, मैंने भी कई बार एक्सटर्नल लिया हुआ है, तो वहाँ जो मैंने फाइंड किया है कि बच्चों को यही नहीं मालूम होता है कि हम अननोन वायर का रेजिस्टेंस निकालना है तो कौन सा निकालें। My dear, अगर आप एक ऐसे वायर का रेजिस्टेंस निकालेंगे जिसका रेजिस्टेंस बहुत कम है तो इस मेथड से आप नहीं निकाल पाएँगे। तो आपको कौन सा वायर लेना चाहिए, तो वायर आपको लेना चाहिए हमेशा अलॉय का। अगर आप कॉपर वायर यहाँ लगा देंगे देन इट मीन्स आप इसका रेजिस्टेंस इस मेथड से नहीं निकाल पाएँगे। तो हम यहाँ मैग्निन, मैग्नीज, कॉन्स्टेंटन, मतलब कोई भी अलॉय यहाँ हम लगाएँगे। नाइक्रोम वायर मेनली हम यहाँ लगाते हैं जिसका रेजिस्टिविटी ज़्यादा हो, तो याद रखिएगा। दूसरा, इस वायर की लेंथ जितनी ज़्यादा हो सके वो लिया कीजिए प्रैक्टिकल के दौरान। ऐसा क्यों? क्योंकि हम जानते हैं R equal to rho into L upon A, मतलब कि जितना ज़्यादा लेंथ होगा उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। तीसरा, वायर पतला होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब हम चाहते हैं यहाँ रेजिस्टेंस ज़्यादा हो तो हम आसानी से इसको सॉल्व कर पाएँगे, ठीक है। तो मेन हमारा क्या हो गया, यहाँ हमने रेजिस्टेंस बॉक्स लगा दिया, यहाँ हमने एक अननोन वायर लगा दिया जिसका रेजिस्टेंस बॉक्स हमें, जिसका हमें रेजिस्टेंस निकालना है। अब इसके बाद आप ए और सी डायगोनल के बीच आप क्या लगाएँगे, एक सेल लगाएँगे यहाँ, ठीक है। अब ये कौन सा सेल लगाएँगे आप, यहाँ आप सेल लगाएँगे या तो लेक्लांसी या डेनियल सेल। ये कैसे बनाते हैं इसके लिए हम अलग से एक वीडियो देखेंगे, ठीक है। सेल का एक अलग से वीडियो देखेंगे, बट अभी हाल हम देखते हैं, यहाँ सेल लगा दिया, साथ ही एक स्विच लगा दिया ऑन ऑफ करने के लिए। अब जो आई स्ट्रिप का एक और पॉइंट मिड पॉइंट छूटा हुआ है, that is point known as D, लिखा नहीं हुआ इसको हम बता रहे हैं, ठीक है। यहाँ आप लगाएँगे गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर के दो टर्मिनल होते हैं, तो एक को तो आपने डी से कनेक्ट कर दिया, दूसरे में लगाएँगे आप जॉकी।
जॉकी एक पेन जैसा स्ट्रिप होता है, पेन के तरीके का होता है, उसमें ऊपर वाले पैच पर आप लगाएंगे और नीचे इसका कंडक्टिंग मेटल होता है। अब इस जॉकी को आपको इस वायर पर इस तरीके से लगाना है, इस तरीके से आप इस वायर के ऊपर लेके जाएंगे, टच कराते हुए वायर के ऊपर लेके जाएंगे और देखेंगे जहां भी करंट की वैल्यू गैल्वेनोमीटर में जीरो हो जाएगी। सपोज मैंने यहाँ देखा करंट जीरो नहीं है, यहाँ नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं, यहाँ मैंने देखा करंट की वैल्यू कितनी हो गई, जीरो हो गई। उस केस में आप इसको ले लेंगे पॉइंट बी, दैट मीन्स आपको मिल गया बैलेंस केस मिल गया। बैलेंस केस मिल गया मतलब कि अब ये आपका बैलेंस हो चुका है। व्हीट स्टोन ब्रिज लगा देंगे तो आप क्या लगाएंगे, P upon Q equal to R upon S. तो ये जो ए बी पॉइंट है, ए बी को बोलेंगे, ये जो एल आई है इसको हम बोलेंगे पी, और जो बी सी है तो ये ए सी कितना था हंड्रेड, तो ए बी अगर एल है तो बी सी कितना हुआ हंड्रेड माइनस एल, इसको बोलेंगे हम क्यू। जो नॉन रेजिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे आर, और जो अननोन रेजिस्टेंस उसको बोलेंगे एस। तो by the method of P upon Q equal to R upon S, that is S equal to R Q upon P, तो आर की वैल्यू आर, क्यू की वैल्यू हंड्रेड माइनस एल और पी की वैल्यू एल से हम अननोन वायर का रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं। ठीक है, अब जब प्रैक्टिकल करेंगे तो ऑब्जर्वेशन टेबल कैसे बनेगी। सबसे पहला serial number, number one known resistance, resistance box से वैल्यू जो आप निकालेंगे। Number two balance point from A, A से बैलेंस पॉइंट कितना आया, मतलब कि जो भी वैल्यू आई उसको बोल देंगे एल, फिर hundred minus L and then formula. ऐसे चार से पांच रीडिंग लेंगे एंड देन कैलकुलेट करेंगे, मीन वैल्यू निकालेंगे, दैट इज योर आंसर। ठीक है, याद रखिएगा आप जो वायर लेंगे वो क्या लेंगे, नाइक्रोम का वायर लेंगे या मैग्नीन का वायर लेंगे या अलॉय का वायर लेंगे। ठीक है, that is the method of METER BRIDGE.